दोस्तों, ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part 1 है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ड्रामे की शुरुआत में हमें हमारी मेन लीड कॉट को दिखाते हैं। यह एक अनाथ लड़की है और यहाँ पढ़ने के लिए आई है और अपना खर्चा खुद ही निकालती है पार्ट टाइम जॉब करके। अब ड्रामा में एंट्री होती है कॉट के फ्रेंड की। इसका नाम जेरा है। इसके बारे में कहें तो ये एक अमीर बिगड़ा हुआ शहजादा है और इसे अपना कुछ भी काम कराना होता है लाइक होमवर्क वगैरह, तो ये कॉट से कराता है और उसे इसके पैसे भी देता है। अब यहाँ कॉट इसका सारा काम करती है और ये तो अपनी फरमाइशें करा जा रहा होता है कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। और यहाँ पर कॉट फ्रस्ट्रेटेड भी हो जाती है तो वह काम छोड़कर जाने लगती है। फिर जिरा उसे रोकता है और पैसे देता है, वह मान जाती है क्योंकि उसे पैसों की ज़रूरत होती है। अब नेक्स्ट सीन में हमें कॉट को बैग की पैकिंग करते हुए दिखाते हैं। यह वह जिरा का बैग पैक कर रही होती है क्योंकि वह कुछ समय के लिए कहीं जा रहा होता है। कॉट जिरा को उसका बैग दे देती है और उसे सी ऑफ करती है। जिरा के जाने के बाद कॉट बहुत खुश होती है कि वह अब आज़ाद हो गई। अब नेक्स्ट सीन में हमें कॉट की फ्रेंड म्याऊ को दिखाते हैं। यह उसके पास दौड़ते हुए आती है और एक शॉकिंग न्यूज़ सुनाती है कि जिरा ने किसी लड़की को प्रेग्नेंट कर दिया है और अब वह यहाँ है भी नहीं। अब ये बात सुनकर कॉट को शौक लगता है और, और वह दोनों फ्रेंड्स बैठकर वो लड़की को समझाती है। वह लड़की काफ़ी परेशान होती है क्योंकि जिरा उसके कॉल्स का आंसर नहीं कर रहा होता है। वह अबॉर्शन के लिए बोलती है। कॉट उसे मना करती है और उसे बोलती है कि जिरा उसकी जिम्मेदारी ज़रूर लेगा। वह लड़की कॉट से बोलती है कि जिरा एक प्ले बॉय है, कल मेरे साथ था, आज किसी और के साथ होगा, और होता भी ऐसा ही है। नेक्स्ट सीन में हमें जिरा को एक लड़की के साथ दिखाते हैं। तभी वो लड़की का डैड आ जाता है। ये लड़की का नाम एफ है। तो एफ का डैड जिरा से उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को बोलता है और जिरा के पास कोई चॉइस तो थी नहीं, तो उसे एफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ती है। अब स्टोरी कुछ मंथ्स आगे बढ़ती है और कॉट काफ़ी अच्छी लाइफ जी रही होती है क्योंकि जिरा उसके आसपास नहीं होता। तभी जिरा वापस आ जाता है और उसे बताता है कि वह एंगेज्ड हो चुका है और उससे बोलता है तुम्हारा कोई पार्सल आया है। कॉट बोलती है कि मैंने कुछ ऑर्डर नहीं किया, तो वह बोलता है चलो पार्सल देखते हैं। वह दोनों पार्सल खोलते हैं और उन दोनों को ही शौक लगता है क्योंकि पार्सल में एक बच्ची होती है। बच्ची के बाजू में एक लेटर रखा होता है, वह उसे पढ़ते हैं। लेटर में लिखा होता है कि इस बच्ची का नाम मोजी है और ये मेरी और जिरा की बेटी है। तुम्हारे ही कारण मैंने अबॉर्शन नहीं कराया, तुमने मुझे काफ़ी समझाया था, इसलिए इस बच्ची की जिम्मेदारी तुम्हें लेनी होगी। अब वह परेशान होती है और मोजी की माँ को फ़ोन लगाती है, लेकिन फ़ोन कोई और उठाता है और उसे पता चलता है कि उसकी शादी हो चुकी है और वह यहाँ से जा चुकी है और वह वापस नहीं आएगी। अब वह दोनों ही परेशान होते हैं। कॉट जीरा से बोलती है कि इस बच्ची की ज़िम्मेदारी तुम लो क्योंकि तुम इसके डैड हो। जीरा मना करता है और बोलता है नहीं, मेरी अभी ऐप के साथ इंगेजमेंट हुई है और मेरे भाई को और उसकी फैमिली को पता चला तो अच्छा नहीं होगा। अब कॉट उससे बोलती है तो अब तुम क्या करोगे? वह बोलता है मुझे नहीं पता। और फिर कॉट की तरफ़ देखता है और बोलता है कि तुम्ही ने मोजी की मॉम से प्रॉमिस किया था तो तुम ही इसकी ज़िम्मेदारी लो। वह मना करती है, जीरा नहीं मानता और उसे पैसे भी ऑफ़र करता है, लेकिन कॉट तब भी नहीं मानती। फिर वह उसे इमोशनली ब्लैकमेल करता है और बोलता है अब मैं इस बच्चे का क्या करूँ, एक काम करता हूँ, इसे अनाथालय छोड़ आता हूँ। अब ये बात सुन के कॉट को उस बच्ची पर दया आ जाती है क्योंकि वह खुद भी अनाथ होती है। अब स्टोरी थोड़ी आगे बढ़ती है और मोजी को थोड़ा बड़ा बताते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें कीरा को दिखाते हैं। ये किसी से फ़ोन पर बात कर रहा होता है बिज़नेस वगैरह के बारे में और सीन कट होता है और नेक्स्ट सीन में हमें कॉट को दिखाते हैं। इसके पास उसकी फ्रेंड का फ़ोन आता है और वह बोलती है कि हमारी टीचर बीमार हैं, तुम्हें यहाँ आना होगा। अब वह जीरा के पास फ़ोन लगाती है और उसे बोलती है कि तुम्हें कुछ समय के लिए मोजी की ज़िम्मेदारी लेनी होगी क्योंकि मेरी टीचर बीमार है। पर वह मना करता है। वह बात ही कर रही होती है। इसी बीच मोजी गेट खोलकर रोड पर भाग रही होती है और एक कार उसे टक्कर मारने ही वाली होती है, तभी कीरा आकर उसे बचा लेता है और फिर कॉट को मोजी को संभालने के लिए दे देता है। कॉट उसे थैंक यू बोलती है। फिर वह दोनों बातें करने लग जाते हैं और कीरा बोलता है कि मैंने मोजी को यहाँ पहले भी कई बार देखा है खेलते हुए। अब सीन कट होता है और सीन घर पर दिखाते हैं। कॉट जीरा से बोलती है कि तुम्हें मोजी की ज़िम्मेदारी कुछ समय के लिए संभालनी होगी, लेकिन वह फिर मना कर देता है। कॉट उस पर चिल्लाती है कि मैं दो साल से इसकी ज़िम्मेदारी संभाल रही हूँ, क्या तुम तीन दिन इसकी देखभाल नहीं कर सकते? पर कोई फ़ायदा नहीं, वह नहीं मानता और नेक्स्ट डे कॉट को मोजी को साथ लेके जाना पड़ता है। अब कॉट अपने होम टाउन पहुँच जाती है और सबसे पहले म्याऊ से मिलती है। फिर ये दोनों टीचर के पास जाती हैं। अब टीचर कॉट के साथ बच्ची को देखकर पूछती है कि तुमने शादी कब की? कॉट यहाँ पर झूठ बोल देती है कि मेरे पति काम में बिज़ी हैं। उसकी टीचर बोलती है कि तुम्हारे पति से कहो कि मुझे उससे मिलना है। कॉट अभी तो हाँ बोल देती है, लेकिन बाहर निकलकर म्याऊ से बात करती है कि अब हम क्या करेंगे। अब म्याऊ उससे बोलती है अभी के लिए चिंता मत करो, तुम कितने दिन बाद आई हो, चलो कहीं बाहर चलते हैं। कॉट बोलती है फिर मोजी का क्या होगा? तो म्याऊ बोलती है कोई बात नहीं, उसे मेरी बहन के पास छोड़ देंगे। और ये दोनों पहुँच जाती हैं पब और यहाँ पे इन्हें मिलता है इनका ट्रांसजेंडर फ्रेंड। वैसे ये लोग इसे ब्यूटी बोलते हैं। अब ये तीनों बैठकर बातें करते हैं और इसी प्लेस पर कीरा भी होता है, लेकिन वह कॉट को नोटिस नहीं करता। और इधर जीरा भी परेशान हो रहा होता है क्योंकि कॉट उसके मैसेज का रिप्लाई नहीं कर रही होती है, तो वह उसे कॉल करता है। वह कॉल उठाना तो नहीं जाती, लेकिन मैं उससे बोलती है उठा लो नहीं तो फिर मैं उठा लूँगी। फिर उसे कॉल उठाना पड़ता है। वैसे वह ड्रंक होती है और वहाँ उसे आवाज़ भी नहीं आ रही होती, तो वह बाहर चली जाती और जाकर कीरा की कार से टिक कर खड़ी हो जाती है। अब जीरा उसकी आवाज़ सुनता है और बोलता है तुम ड्रंक हो और तुमने मेरी बेटी को कहाँ छोड़ दिया, और बोलता है थोड़ी रिस्पॉन्सिबल बनो। तो तो ये बात सुन के कॉट उसको चिल्लाने लगती है, तुम मुझसे रिस्पॉन्सिबल बनने की बोल रहे हो और खुद अपनी बेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते। मैं ही उससे दो साल से संभाल रही हूँ, उसकी मॉम और डैड बन के। और उसे बहुत डांटती है और फिर फ़ोन काट देती है। अब यहाँ कीरा परेशान हो रहा होता है क्योंकि वह उसकी गाड़ी से टिकी हुई होती है। उसे वह हटने को बोलता है, पर वह हटने की वजह गिर जाती है। कीरा उसे उठाता है और फिर वह कीरा को देखकर बोलती है, अरे तुम तो वही हो, हमारे पड़ोसी। और फिर उसे अपनी सारी स्टोरी सुनाने लगती है कि उसके साथ क्या क्या हुआ। वह उसकी बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं होता है और वहाँ से जाने लगता है। तभी कॉट लड़खड़ाती हुई आगे जाती है और क्या देखती है, एक लड़का किसी लड़की के साथ बदतमीजी कर रहा होता है। तो वह उसे खींचती है और धक्का देती है और उससे बोलती है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। और ये सब देख के कीरा भी कार से बाहर आ जाता है मदद करने के लिए, लेकिन कॉट उस पर चिल्ला रही होती है कि तुम्हारे जैसे लड़कों की वजह से कितनी सारी सिंगल मॉम्स बन जाती हैं और उन्हें कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। फिर वह लड़के के साथ जो लड़की थी वह आती है उसकी मदद करने के लिए और उससे बोलती है, तुम ये क्या कर रही हो, और उल्टा उसी पर चिल्लाने लगती है। फिर वह जो लड़का रहता है वो उसके पास आता है और उससे फ्लर्ट करने लगता है। और इस तरफ म्याऊं और इनका दूसरा वाला फ्रेंड दोनों बैठकर बात कर रहे होते हैं कि काफ़ी देर हो गई है कॉट को, अभी तक वह आए नहीं, चलो चलकर देखते हैं। अब ये दोनों कॉट को देखने के लिए बाहर निकलते हैं, लेकिन हम क्या देखते हैं, कॉट वो लड़की की अच्छी खासी धुलाई कर चुकी है। वह लड़का वहाँ से भाग जाता है वो लड़की के साथ और कॉट अगेन गिरने ही वाली होती है तो कीरा आकर उसे बचा लेता है। फिर वह उसे एक जगह पर बिठा देता है, लेकिन वह उसके कपड़ों पर वॉमिट कर देती है। फिर यह तीनों कॉट को लेकर उसके घर पर आ जाते हैं और म्याओ कीरा से बोलती है कि हम आपका कोट धोकर वापस कर देंगे। तो इनका ट्रांसजेंडर फ्रेंड कीरा से बोलता है, आप भी काफी गंदे हो गए हैं, चलिए मैं आपको वॉशरूम तक ले चलता हूँ। यह उसे वॉशरूम तक ले जाता है और इधर जीरा को भी नींद नहीं आ रही होती क्योंकि उसे काफी डांट पड़ी होती है और उसे कॉट की काफी चिंता भी हो रही होती है। और इस तरफ जब कीरा वापस आता है वॉशरूम से तो उसे वहाँ कोई नहीं दिखता और कॉट का फोन बज रहा होता है। कीरा कॉट को फोन उठाने के लिए देता है, लेकिन वह तो नींद में होती है तो वह फोन उठाती है और नीचे गिरा देती है। तो फिर कीरा को ही बात करनी पड़ती है और वह बोलता है कि तुम किस तरह के डैड हो, तुम अपनी बेटी और अपनी बीवी को इस तरह अकेले कैसे छोड़ सकते हो। उसे काफी कुछ कह देता है और फोन रखकर वहाँ से चला जाता है। और इस तरफ जीरा सोच रहा होता है क्या पता कौन था, और फिर कमरे से बाहर निकलता है और काउच पर आकर बैठ जाता है और टीवी में न्यूज चल रहा होता है कि सिंगल मदर का स्ट्रगल कैसा कैसा होता है। यह बात सुनकर उसे और भी चिंता हो जाती है कॉट की। और इस तरफ कॉट जब सुबह उठती है तो म्याऊं उसे बताती है कि हम तीनों तुम्हें घर लेकर आए थे। तभी फोन रिंग होता है तो इन दोनों का तो फोन रिंग हो नहीं रहा होता है। म्याऊं कॉट चेक करती है, उसमें से फोन निकलता है तो कॉट के दिमाग में कुछ चल रहा होता है और वह फ़ोन उठाती है और फ़ोन पर बोलती है कि अपना फ़ोन हॉस्पिटल आकर ले जाइएगा। अब नेक्स्ट सीन हॉस्पिटल का दिखाया जाता है। यहाँ पर कॉट उसे उसका फ़ोन वापस कर देती है और फिर वह जा रहा होता है तो उससे एक फेवर के लिए बोलती है। तो वह पूछता है क्या बात है, तो वह उससे बोलती है क्या तुम मेरे हस्बैंड बनने का नाटक कर सकते हो। तो वह उससे बोलता है क्या तुम अभी भी ड्रंक हो। तो फिर वह अपनी दुख भरी कहानी सुनाने लगती है कि मैं और मेरी बेटी यहाँ पर हमारी टीचर से मिलने आए थे और वो मेरे हस्बैंड से मिलना चाहती हैं। तो कीरा उससे बोलता है तो फिर उसे बुला लो। वह बोलती है कि मैं नहीं बुला सकती और बोलती है कि वह तो हमारी चिंता ही नहीं करता और मैं तो बस उसकी मिस्ट्रेस हूँ और उसकी एक फियांसे भी है। और बोलती है मोजी को मैंने अकेले ही पाला है। और कीरा को इस पर दया आ जाती है और वह मान जाता है। अब ये दोनों उसकी टीचर के पास जाते हैं। उसकी टीचर कॉट के बारे में कीरा को बताती है कि जब वह छोटी थी तब से ही वह पार्ट टाइम जॉब करती है ताकि वह अपनी पढ़ाई का खर्चा भी निकाल सके और भी काफ़ी कुछ बताती है। अब यहाँ टीचर इनकी बातों से कन्विंस हो जाती है और उन पर विश्वास कर लेती है कि ये दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। अब जब ये बाहर निकलते हैं तो कॉट कीरा को थैंक यू बोलती है और सीन कट होता है। अब नेक्स्ट सीन में हमें इन दोनों को फिर दिखाया जाता है। यह दोनों एक ही फ्लाइट से वापस आए हैं। तो कीरा उससे बोलता है मैं आपको घर छोड़ दूंगा, वैसे भी हम अड़ोसी पड़ोसी हैं। तो घर जाने से पहले ये लोग पार्क जाते हैं। मौजी वहाँ पर खेल रही होती है। तभी कॉट के पास जीरा का फोन आता है। वह उससे बोलता है मैं तुम्हारे घर के बाहर तुम्हारा वेट कर रहा हूँ, तुम जल्दी आ जाओ। कीरा सारी बातें सुन लेता है और ये तीनों घर के लिए निकलते हैं। अब जब कॉट घर के बाहर पहुँचती है उसे जीरा दिखता है। अब पूछता है तुम्हारा सामान कहाँ है, तो वह बोलती मेरा एक दोस्त लेकर आ रहा है। जब कीरा वहाँ पहुँचता है तो कीरा और जीरा एक दूसरे को शौक में देखते हैं। कीरा बोलता है कि तुम मोजी के फादर हो। अब ये तीनों अंदर आकर बात करते हैं। कीरा उस पर बहुत गुस्सा होता है और उसे काफ़ी कुछ बोलता है कि तुम्हें पता है कॉट के लिए ये सब कितना मुश्किल है, एक सिंगल मदर होना, और तुम इन लोगों का ख्याल नहीं रखते, और एफ का क्या, जब एफ की फैमिली को पता चलेगा तो क्या होगा। अब यहाँ पे कीरा शांत नहीं हो रहा था तो कॉट आकर उसे बोलती है कि प्लीज शांत हो जाओ। अब जीरा खड़ा होता है और बोलता है कि कॉट मेरी गर्लफ्रेंड है और मेरे बच्चे की माँ भी है, और तुम इतने गुस्सा क्यों हो रहे हो, क्या इसलिए कि एफ तुम्हारी एक्स गर्लफ्रेंड थी। और यह बात सुनकर कीरा को गुस्सा आ जाता है और वह एक पंच मार देता है जीरा में। अब कीरा के जाने के बाद कॉट उससे बोलती है तुमने अपने बड़े भाई की गर्लफ्रेंड चुरा ली, तुम्हारे साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। अब सीन कट होता है और कीरा को दिखाया जाता है वह आज जो भी हुआ उसी बारे में सोच रहा होता है और ये भी सोच रहा होता है कि बेचारी कॉट को कितना कुछ झेलना पड़ा। और इस तरफ कॉट भी कीरा के बारे में ही सोच रही होती है कि कितना अच्छा इंसान है और उसके साथ कितना कुछ गलत हो गया। नेक्स्ट डे कॉट म्याओ से बात कर रही होती है कल जो भी हुआ उस बारे में, और फिर उसे कीरा से टकरा जाता और फिर कीरा से कल जो हुआ उसके लिए सॉरी बोलती है। तो वह बोलता है तुम्हें सॉरी बोलने की कोई जरूरत नहीं, सारी गलती मेरे भाई की है तो उसके बिहाफ पे मैं तुमसे माफी मांगता हूँ। अब सीन कट होता है और नेक्स्ट सीन में हमें एफ को दिखाया जाता है। यहाँ पर एफ जीरा से बात कर रही होती है कहीं बाहर जाने के लिए, पर जीरा को कोई इंटरेस्ट नहीं होता। तभी एफ का डैड आ जाता है और उससे बोलता है कि तुम्हें जीरा से ही शादी करनी होगी। वह उसके डैड से बोलती है कि जीरा को मुझ में कोई इंटरेस्ट नहीं है और बोलती है कीरा कैसा भी हो, भले वो मुझे टाइम नहीं देता हो, लेकिन कम से कम मेरे फ़ोन उठाता था और मेरे टेक्स्ट का रिप्लाई तो करता था। अब एफ कीरा के ऑफिस पहुंच जाती है और उसे लंच के लिए पूछती है। अब ये दोनों लंच के लिए बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर एफ काफी दुखी होने का दिखावा कर रही होती है कि जीरा उसका बिल्कुल ख्याल नहीं रखता और वह ये भी बोलती है कि मुझे तो शक है कहीं किसी और लड़की का चक्कर तो नहीं है। कीरा उसे समझाता है ऐसा कुछ नहीं है और उसे बोलता है अगली बार से हम इस तरह लंच पर बाहर नहीं आएंगे, ये सही नहीं है। और नेक्स्ट सीन में हमें एफ को दिखाते हैं, ये कीरा की ही फोटो को देख रही होती है। कीरा घर जाकर सबसे पहले जीरा से बात करता है एफ के बारे में कि वह ऑफिस आई थी और लंच के लिए भी पूछा था और कीरा उससे बोलता है कि अब तुम कोर्ट से नहीं मिलोगे। जीरा उसे साफ साफ मना कर देता है और उससे यह बोलता है जब तक कोर्ट की शादी नहीं हो जाती तब तक मैं वहाँ जाना नहीं छोड़ूंगा। अब कीरा काफी परेशान होता है और उन्हीं सभी बातों के बारे में सोच रहा होता है। तभी उसे कोर्ट जाती हुई दिखाई देती है तो वह उसे रोकता है और उसे दो मिनट बात करने को बोलता है। अब ये दोनों बाहर आ जाते हैं और कीरा बताता है कि उसने जीरा से बात की थी तो उसने कहा कि जब तक तुम्हारी शादी नहीं हो जाती तब तक वह तुम्हारा और मोजी का पीछा नहीं छोड़ेगा। तो कोर्ट उससे बोलती है तो अब इसमें मैं क्या कर सकती हूँ। और कीरा उससे बोलता है अच्छा तो ऐसा क्यों नहीं करती, तुम शादी कर लो। फिर वह हंस के बोलती है शादी किससे, और बोलती है मेरी तरफ देखो, मुझसे शादी कौन करेगा। तो कीरा बोलता है मैं करूँगा। अब कॉट घर आकर इन्हीं सब बातों को सोच रही होती है और काफी खुश भी होती है। और इस तरफ कीरा घर आकर सोच रहा होता है अरे ये सब मैंने क्या बोल दिया। अब नेक्स्ट डे ये दोनों लिफ्ट में टकरा जाते हैं तो कीरा उससे बोलता है कि कल जो भी मैंने कहा वो सारी बातें भूल जाओ, उस वक्त मैं काफी चिंता में था इसलिए मैंने ये सब बोल दिया था। अब कॉट म्याओ को फोन लगाकर बोलती है कि मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है। अब ये दोनों दोस्त मिलकर बात कर रही होती हैं। कॉट उसे सारी बातें बता देती है क्या क्या हुआ था कल। वह बताती है कि कल कीरा ने मुझे शादी के लिए प्रपोज किया था और ये भी बोला था कि अगर तुम्हारी शादी मुझसे हो जाएगी तो तुम्हारी बेटी मेरी बेटी हो जाएगी और जीरा जब चाहे उससे मिलने आ सकता है और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और मेरी कंपनी की रेपुटेशन भी खराब नहीं होगी। अब ये सारी बातें म्याओ सुनकर बोलती है कि ये तो अच्छा है और उससे पूछती है क्या जीरा को इस बारे में पता है, तो वह कहती है नहीं अभी उसको नहीं पता है। और कोर्ट म्याओ से बोलती है कि मैं नहीं चाहती कि मोजी की जिंदगी मेरी जैसी हो और इस बारे में सोचने लगती है और एपिसोड यहीं एंड हो जाता है।